कर्क राशि वालों, 11 फरवरी से लेकर के 16 मार्च, ये टाइम वो समय आपको मैं बताने जा रहा हूँ जो समय आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। उसका कारण है शनि महाराज, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि कर्क राशि वालों पर वर्तमान में शनि महाराज की ढैया चल रही है और ये टाइम इसलिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि अब शनि अस्त होने जा रहे हैं। कुछ ही महीनों के लिए सही, परंतु शनि का जो तांडव है वो अब शांत होने जा रहा है, वो अब समाप्त होने जा रहा है और सीधा सीधा इसका जो लाभ है वो मिल रहा है कर्क राशि वालों को। तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर कि कर्क राशि पर कैसे शनि का प्रभाव कम हो रहा है और केवल प्रभाव ही कम नहीं हो रहा है, इसी के अलावा कर्क राशि वालों को आपके जीवन क्षेत्र के अंदर जो तांडव शनि महाराज ने मचा रखा है, पिछले वर्ष 2023 को लेकर के अगर हम देखें, जो परेशानी आपके कारोबार में हो, मानसिक असंतुलन हो, आपके व्याधियों को उत्पन्न किया हो, शत्रुओं को पर, अब शत्रुओं को आपके ऊपर हावी कर दिया गया हो, आपके घर परिवार से कलह, अनबन या कई कई तरह की परेशानी एक ही समय के अंदर आपके ऊपर आकर के गिर गई हो और चारों दिशाओं में जो परेशानी का, कलह का वातावरण जो आप 2023 में देख चुके हैं, 2024 में शनि की ये अस्त अवस्था, शनि महाराज अब अंधे हो गए हैं। शनि की अंध अवस्था में आपको कैसे लाभ मिलेगा, किन किन जीवन के क्षेत्रों पर आपको शनि महाराज आराम प्रदान करेंगे या आपको सहायता प्रदान करेंगे। उल्टा शनि अब आपको आपको कई क्षेत्रों में जहां पर आपको परेशानी पैदा की है शनि महाराज ने, उन्हीं क्षेत्रों के अंदर आपको लाभ प्रदान करेंगे। तो जानते हैं विस्तार से क्या है शनि का जो अस्तकाल और कब तक शनि अस्त है, कब तक आपको कैसे कैसे लाभ प्राप्त हो सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है astro shivam pandit. अगर सबसे पहले हम बात करें कि शनि के जो अस्तकाल है आपके जीवन के मुख्य मुख्य कौन से ऐसे जीवन क्षेत्र है जिनको ये प्रभाव देने वाला है, प्रभावित करने वाला है, तो देखिए शनि आपको सबको पता ही है लगभग कि आपके आठवें घर के अंदर शनि महाराज की ये अवस्था है। इस समय 2024 में भी शनि यहीं पर रहेंगे। अगर शनि की बात करूं अस्त अवस्था में, तो शनि आपके कार्य क्षेत्र को, आपके करियर भाव को, आपके कामकाज को, डेली रूटीन का, आपकी आजीविका को मुख्य रूप से प्रभावित कर रहे हैं। और यहाँ शनि की अस्त अवस्था में इसी क्षेत्र को भी शनि प्रभावित करेंगे, परंतु एक अच्छे प्रकार से प्रभावित करेंगे। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो शनि की जो सप्तम दृष्टि है वो आपके धन भाव को देख रहा है, यानी कि द्वितीय भाव जिसको शनि आप प्रभावित कर रहे हैं वो आपका कुटुंब का, आपके वाणी का, आपके धन का भाव होता है। यहाँ पर शनि का जो प्रभाव है ये आपको क्या फल देगा, इसके बारे में भी विस्तार से जानेंगे। तीसरे पॉइंट पर अगर हम बात करें तो शनि की जो दसम दृष्टि जाती है ये जाती है आपके पंचम भाव पर, आपके विद्या भाव पर, आपके संतान भाव पर, आपके लव रिलेशन पर।
अब कुल मिलाकर के शनि अस्त अवस्था में इन तीन भावों को तो मुख्य रूप से प्रभावित करेंगे, परंतु ये प्रभावित इनको करना यानी कि जो इन्होंने तांडव शनि की दृष्टियों ने इन भावों पर मचा रखा है, इसको कम करने का प्रयास करेंगे। अब जानते हैं किस प्रकार से शनि यहाँ पर आपको लाभ प्रदान कर रहे हैं या कैसे इन भावों से संबंधित आपको फल मिलेंगे। मित्रों, सबसे पहले तो यही जानना होगा कि शनि की अस्तावस्था है क्या, इसी अस्तावस्था में हमें क्यों लाभ मिल सकता है। तो मित्रों, इस बारे में विस्तृत रूप से जानते हैं। मित्रों, शनि महाराज जिसको न्याय के देवता कहा जाता है, कर्मों के फलों को देने वाले ग्रह कहा जाता है, इनकी कोई भी अवस्था, इनका कोई भी चेंज अगर जीवन के अंदर होता है, कोई भी परिवर्तन शनि महाराज करते हैं तो वे हमारे कर्मों के फलों को देने के लिए करते हैं। और यहाँ उनका अगर किसी चाल में बदलाव होता है तो हमारे जीवन में भी पूर्ण रूप से बदलाव आ जाता है। ये एक पॉइंट हुआ। दूसरा, एक सूत्र कोई भी बड़े से बड़ा ज्योतिषाचार्य इसको मना नहीं कर सकता कि शनि जिस भाव में बैठ जाते हैं उस भाव से संबंधित लाभ को प्रदान करते हैं। वहीं शनि की दृष्टि जिन जिन भावों पर चली जाती है उन उन भावों से संबंधित कष्टों को ये प्रदान करने लग जाते हैं। अब मित्रों, ये तो आपने समझ लिया कि शनि का जहाँ पर बैठता है वहाँ लाभ कराता है, जहाँ देखता है वहाँ हानि कराता है। परंतु अब बात करें अगर शनि यहाँ पर जो अस्त हुए हैं, ये अस्त होना क्या है? अब मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सिंपल, सूर्य की जो रश्मियाँ होती हैं, सूर्य का जो तेज पुंज होता है, सूर्य का जो प्रकाश होता है, अगर आप सूर्य की तरफ देखें तो आप सूर्य के प्रकाश को देख नहीं सकते, जिस कारण से व्यक्ति अंधा तक हो सकता है। ठीक है, ये अवस्था ग्रहों के साथ में होती है। जब कोई भी ग्रह सूर्य के अति निकट आ जाता है तो एक पॉइंट यानी कुछ डिग्रियां इस प्रकार की होती हैं कि वहां जाकर के उस ग्रह का, यानी कि जो ग्रह सूर्य के पास में आ रहा है उसका जो प्रभाव है वो पूरी तरह से अंधा हो जाता है और उस ग्रह की जो रश्मियां होती हैं, यानी कि उस ग्रह की जो पावर होती है वो इधर उधर फेंकने लग जाता है। यानी कि जब कोई ग्रह अंधा होगा या कोई भी व्यक्ति अंधा होगा तो क्या वह अपने लक्ष्य को भेद पाएगा? नहीं, उसका जो प्रभाव है वो अलग-अलग भाव पर पड़ने लग जाता है। जिस भाव पर उसका पूरा प्रभाव पड़ रहा होता है वहां उसका पूरा प्रभाव नहीं रहता। तो अब आप समझ सकते हैं कि शनि महाराज जो आपके यानी कर्क राशि वालों के लिए मुख्य रूप से तीन भावों को प्रभावित कर रहे थे, आपके कर्म भाव को, आपके धन भाव को और आपके पंचम भाव को प्रभावित कर रहे थे। वहीं अब शनि की पूर्ण दृष्टियां वहां पर नहीं रहेंगी पूरी तरह से, जिसके कारण से आपको अब उन भावों से थोड़ा उठने के लिए, थोड़ा लाभ मिलने का आपको मौका मिलेगा। तो अब आप ये समझ सकते हैं कि शनि का अस्तकाल इसीलिए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और कुछ चीजें हैं आपके जीवन से रिलेटेड इस समय पीरियड में, इस टाइम पीरियड के अंदर, जो मैं आपको अब बताने वाला हूं, तो ध्यान से सुनिए। तो एक एक पॉइंट को देखिए, समझते हैं बिल्कुल डीपली तरीके से। शनि की जो तीसरी दृष्टि जाती है वो सीधा जाती है आपके कार्यभाव पर, आपके व्यावसायिक क्षेत्र पर, आपकी दिनचर्या, आप जिस भी क्षेत्र से इनकम सोर्स को प्राप्त करते हैं, या फिर आप हो सकता है बेरोजगार भी हो, उस अवस्था में अब ये आपके लिए जो टाइम पीरियड मिल रहा है ग्यारह फरवरी से लेकर के सोलह मार्च तक, ध्यान से सुनिएगा। दसम भाव, अब मैं आपको बताता हूं, दसम भाव में मुख्य रूप से चार ग्रह कारक होते हैं। सूर्य भी इस भाव के कारक हैं, बुध भी, बृहस्पति और शनि स्वयं भी कारक हैं।
जब शनि की दृष्टि अब इस भाव पर, शनि का जो प्रभाव है, कोप है, वो शांत होने जा रहा है, तो जो भी लोग व्यावसायिक या कार्य के क्षेत्र में चिंतित हैं, परेशानी से ग्रस्त हैं, या फिर उनके ए, क्योंकि जो शनि है वो दुख का, दरिद्रता का मुख्य कारक है, परेशानी, व्याधि, टेंशन, चिंता, एंजाइटी। अगर आपको व्यावसायिक क्षेत्र से लेकर के कुछ तमाम प्रकार की दिक्कतें थी, तमाम प्रकार की समस्याएं थी, तो उसमें आपको आजीविका के साधन की प्राप्ति के योग बन रहे हैं, आपको लाभ की थोड़ी संभावनाएं बढ़ रही है। इनकम सोर्स, इनकम के साधनों का जो है कहीं ना कहीं यहाँ प्रबल रूप से शनि महाराज योग बना रहे हैं। कार्य क्षेत्र के साथ में अगर आपको कार्य क्षेत्र में यश अपयश, झूठे वाद विवाद में घसीट करके नौकरी से बाहर निकाला जा रहा था, वो नौकरी की आपको पुनः प्राप्ति होगी, उसमें आपके मान सम्मान की वृद्धि के योग बनेंगे। अगर मुख्य रूप से मैं बात करूं तो शनि का यहाँ पर आपकी वाणी दोष भी यहाँ शनि महाराज बना रहे थे। शनि की जो दृष्टि थी वो आपके द्वितीय भाव पर भी थी, तो शनि का द्वितीय भाव पर भी प्रभाव कुछ कम होगा और द्वितीय भाव पर प्रभाव कम होने से व्यक्ति को धन संबंधित मामलों में जो चिंताएं फेस करनी पड़ रही थी, कुटुंब सौहार्द बिगड़ गया था, परिवार में लड़ाई झगड़ा कलह का माहौल बन गया था, उस माहौल से शनि महाराज बाहर निकालने का मुख्य रूप से आपको कार्य करेंगे। अब शनि क्योंकि विदेश यात्रा के भी कहीं ना कहीं मुख्य कारक माने जाते हैं, तो शनि महाराज की अवस्था से जो आप प्रयास कर रहे थे, जो यात्राएं कर रहे थे, वो यात्राएं सफल नहीं हो रही थी, वह यात्राएं सफल होनी शुरू हो जाएगी। शनि कहीं ना कहीं आपके अंदर अभिमान के कारण से भी इन्होंने कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचाया होगा, तो अभिमान जो है दूर होगा, क्योंकि आप चीजों को प्रत्यक्ष रूप से समझना प्रारंभ कर देंगे। ये महीना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है मित्रों करियर के क्षेत्र को लेकर के, इसलिए अगर आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है उसको गंवाने का बिल्कुल भी आप मत सोचिएगा, तुरंत आप उसका डिसीजन ले लीजिएगा। और यहाँ पर शनि महाराज आपकी पहचान को, आपके व्यक्तित्व को बढ़ाने का कार्य अवश्य करेंगे। सार्वजनिक प्रभाव यहाँ पर शनि महाराज का, यानी कि आप बच्चा हो, बूढ़ा हो, आपका कार्य क्षेत्र हो, आपका परिवार हो, हर एक क्षेत्र पर शनि महाराज अपना प्रभाव डालते हैं, क्योंकि शनि जिस भाव में बैठते हैं उससे अगला और पिछला दोनों तीनों भावों को ये मुख्य रूप से प्रभावित करते हैं। शनि महाराज की जैसे मैंने बताया आपको, धन संबंधित मामलों में जो चिंताएं फेस कर रहे थे, जो टेंशन फेस कर रहे थे, परिवार में कड़ाई, जो लड़ा, लड़ाई झगड़ा ये सब हो रहा था, क्योंकि द्वितीय भाव की अगर बात करें तो द्वितीय भाव कुटुंब का है, धन का है, वाणी का है, भोजन का है, मुख का है, चेहरे का है। वो आपने थोड़ा नोटिस किया होगा कि जो मुख का, जो चेहरे का जो जो स्वाद था, वो स्वाद कहीं ना कहीं बिगड़ गया था। चेहरे पे जो रौनक थी, जो रंगत थी, वह रंगत उड़ गई थी, क्योंकि शनि का प्रभाव दूसरे दूसरे भाव पर जा रहा था। तो यहाँ पर जो भी लोग, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ईश्वर से यानी कि पूजा पाठ से विश्वास भी जो है उठता चला जा रहा था कि द्वितीय भाव जो है मित्रों मारक भाव भी माना जाता है। अब यहाँ पर बात करें, ऐसी अवस्था में शत्रु भी पैदा हो जाते थे, शत्रु को जो है अपयश बढ़ जाता था, शत्रु आपके ऊपर क्रियाकलाप हर प्रकार के टोने, तंत्र मंत्र और अनेक अनेक प्रकार की व्याधियों के कारण से भी आपको परेशान कर सकते थे। तो इन सभी चीजों में आपको यहाँ पर शनि महाराज लाभ की संभावना को बढ़ा देते हैं। अब क्योंकि पैतृक संबंध, पैतृक धन संपत्ति मिलने में रुकावट आ रही थी, तो वह रुकावट दूर करने के योग बनाते हैं। फाइनेंस से संबंधित, धन संबंधित मामलों के लिए और कोष को यानी कि धन संचय को बढ़ाने का कुछ ना कुछ कार्य यहाँ पर आपके लिए शनि महाराज करवा सकते हैं। पारिवारिक सुख सौहार्द बढ़ने की संभावना है और जो भी लोग खाद्य पदार्थ से संबंधित सामग्री का काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, उन लोगों को विशेष लाभ हो सकता है। यहाँ पर जो भी लोग अपने कला, लेखन, संगीत प्रेमी इत्यादि क्षेत्रों में काम करते हैं, उन लोगों को भी लाभ की संभावनाएं ज़्यादा बन जाती है। कुल मिलाकर के आपको इस समस्त इस अवस्था में जो भी लोग क्रय विक्रय का काम करते हैं उन लोगों के लिए भी ये यहाँ पर प्रभाव शनि महाराज का अच्छा और बेहतर हो सकता है। वहीं तीसरी तरफ अगर बात करें, जो शनि की दस दसम दृष्टि जो जाती है वो जाती है सीधा आपके पंचम भाव पर। शनि महाराज कंबस्ट हो चुके हैं। शनि महाराज की अवस्था अंधी अवस्था कही जाती है। शनि महाराज को पूर्ण रूप से या कोई भी ग्रह जब सूर्य के साथ में आता है उसकी रश्मि या उसका प्रभाव एक प्रकार से सटीक रूप से नहीं पड़ पाता, तो उन भावों पर जहाँ ज़्यादा परेशान कर रहे हैं शनि महाराज, उन प्रभावों को कम कर देते हैं, उन परेशानियों को कम कर सकते हैं, उन चिंताओं को कम कर देते हैं। अब पंचम भाव पर जब हम आते हैं तो पंचम भाव मुख्य रूप से कारक होता है शिक्षा का, संतान का। तो यही जो क्षेत्र में आप पढ़ाई के संबंधित चिंताग्रस्त होते हो रहे थे, आपको संतान संबंधित कोई शुभ सूचना का इंतजार था और आप बार बार प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं संतान को लेकर के, उन सभी चीज़ों में यहाँ पर सुख की जो आवृत्ति है वो बढ़ जाती है, सुख की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। यहाँ पर जब पंचम भाव पर शनि महाराज का प्रभाव होता है तो व्यक्ति का इष्ट देव पर विश्वास भी बढ़ता है। जो आप पूजा पाठ करते हो आपको थोड़ा सा लाभ की संभावनाएं देती हैं। गर्भ संबंधित चिंता हो, जो जिन भी माता बहनों को गर्भ संबंधित दिक्कतें दे दिखाई दे रहे थे यहाँ पर पिछले कुछ समय से, वो गर्भ संबंधित चिंता जो है वह दूर हो जाती है इस समय अवस्था में। और यहीं पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो भी लोग पूजा पाठ, मंत्र, जप, तंत्र, सिद्धि आदि के क्षेत्रों में आदि प्रयास करना चाहते थे, उनको असफलताएं हाथ में हो रही थी, तो उनकी सफलता के योग बन जाते हैं। भर भर के शनि महाराज का लाभ है, जो समझ ना सक जो समझ सकता है वो समझ सकता है इस चीज़ों को। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी चीज़ आप गुप्त रूप से कर रहे थे, चाहे वह किसी के लिए अच्छे के लिए हो, चाहे वह किसी के बुरे के बुरे के लिए हो, गुप्त रूप से किया हुआ किसी भी प्रकार का कार्य जो है वो नुकसानदायी हो सकता है, इसलिए उसको आप न करें, वो आपके लिए सर्वश्रेष्ठ हो सकता है। शनि महाराज की जो स्थिति है, जो लोग लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट में बहुत बड़े-बड़े नुकसानों को झेल रहे थे, उन लोगों के लिए लाभप्रद हो जाती है। आकस्मिक धन लाभ की संभावनाएं यहाँ बन रही हैं, क्योंकि अष्टम भाव में स्वयं शनि महाराज अस्त हो रहे हैं। लाभ की संभावनाएं अयस अपयस, आपके सुख और प्रसाधन जो है बढ़ जाते हैं, आपकी सुख संपत्ति के बढ़ने के यहाँ पर योग बन जाते हैं। यहाँ पर आपको जो भी लोग ज्योतिष से संबंधित कार्य के क्षेत्र के अंदर हैं, ज्योतिष को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए लाभ की संभावनाएं बन जाती हैं। प्रेम संबंध या इच्छा शक्ति कहीं ना कहीं आपको आपके कार्य को लेकर के, आपके लव रिलेशन को लेकर के जो इच्छा शक्ति अंदर बढ़ रही है, वह इच्छा शक्ति जो है प्रबल हो सकती है, अच्छी हो सकती है। वहीं जठराग्नि संबंधित एसिड ज़्यादा बन रहा था, गर्भपात बार बार हो रहा था और वहीं बच्चों से सिर्फ संबंधित बड़ी बड़ी परेशानी सामने आ रही थी, ये सभी चिंताओं को दूर करने का कार्य यहाँ पर कर रहे हैं शनि महाराज। मंत्र विद्या, लोटरा सट्टी और शेयर मार्क शेयर मार्केट से संबंधित लाभ को प्रदान करते हैं। वहीं जो भी लोग मेडिसिन जिनको नहीं लग रही थी, दवाई में जो है चिंताएं हो रही थी और कोई रोग बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, वह रोग कंट्रोल होगा। कुल मिलाकर के आप समझ सकते हैं कि शनि महाराज का जो ये काल है, जो अस्त काल है, उसके बारे में बृहद रूप से हमने आपको बताया। ये जो जानकारी है, अगर मैं बात करूं इस समय अवधि में उपाय आप क्या कर सकते हैं, तो देखिए सबसे अच्छा उपाय है आप पूरे इस समय अवधि में जितना हो सके शनिवार को सरसों के तेल का दान जरूर करें। कड़वे तेल में अपना चेहरा देख करके उस तेल में एक सिक्का डाल करके, किसी कटोरे में एक सिक्का डाल करके आप उसको दान अवश्य कर दें। महामृत्युंजय मंत्र का नियमित जाप करें। शनिवार को जल में थोड़े से काले तिल मिला करके भगवान शिव पर, शिवलिंग पर अर्पित जरूर करें, क्योंकि शनि महाराज की ढैया का भी प्रभाव है। शनि महाराज अस्त होने जा रहे हैं, कुछ समय के लिए आपको शनि लाभ प्रदान करेंगे। इस समय अवधि का आपको लाभ भी प्राप्त करना है, इसलिए शनि के उपाय भी लगातार करने हैं और साथ ही जिन जिन फैक्टर्स पर शनि प्रभाव अपना कम करेंगे उनकी जानकारी मैंने आपको दी और ये आपको इन्हीं क्षेत्रों के अंदर ज़्यादा प्रयास करना है ताकि आप अपने समस्याओं से थोड़ा उभरने का काम कर सकें। तो मित्रों, ये जानकारी आपको जरूर अगर फ़ायदेमंद लगी हो, किसी के काम आ सकती हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। माँ श्री विद्या आपका कल्याण करे। ओम श्री विद्या।